हेलो एवरीवन, आज हम लोग आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे और ये क्वेश्चन होंगे हमारे पॉलिटी, हिस्ट्री और करंट अफेयर से रिलेटेड। इससे पहले और भी वीडियो चैनल पर ऑलरेडी अपलोडेड है, आप उन वीडियोस को देख लीजिएगा, उनकी प्लेलिस्ट बनी हुई है और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा अगर आपको लगे ये क्वेश्चन आपके लिए हेल्पफुल है तो। ठीक है, तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है करंट अफेयर से रिलेटेड है। क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों में से, यानी कि एक से अधिक भी आंसर हो सकते हैं, मिशन अमृत सरोवर के संबंध में सत्य है। यहाँ पे बात हो रही है मिशन अमृत सरोवर से संबंधित। पहला कथन क्या दे रखा है? पहला दे रखा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा इस अभियान का शुभारंभ 24 अप्रैल 2022 को किया गया था। और दूसरा दे रखा है कि पटवई उत्तर प्रदेश रामपुर में भारत के पहले अमृत सरोवर का उद्घाटन किया गया। ठीक है, आपको बताना है इनमें से कौन से कथन हैं वो सत्य हैं। तो देखिए यहाँ पे दोनों ही जो दिए हुए हैं स्टेटमेंट दोनों ही सही हैं। तो आपको याद कर लेना है कि यहाँ से आपको अच्छे से याद कर लेना है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा इस अभियान का शुभारंभ कब किया गया, 24 अप्रैल 2022 को। और जो है पहला अमृत सरोवर का उद्घाटन कहाँ पे किया गया, वो है पटवई रामपुर उत्तर प्रदेश में। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा सही आंसर। किसी भी क्वेश्चन का आंसर अगर आपको आता है तो आप उसको कमेंट सेक्शन में अटेम्प्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा हाल ही में भारत के किस राज्य में देश के पहले सामुदायिक रेडियो स्टेशन दूधवाणी का उद्घाटन किया गया? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ऐसा ये भारत का पहला है सामुदायिक, साम, सामुदायिक रेलवे स्टेशन, तो आपके लिए एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्वेश्चन हम लोग फिर से पढ़ लेते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा हाल ही में भारत के किस राज्य में देश के पहले सामुदायिक रेडियो स्टेशन, जिसका नाम क्या है, दूधवाणी, का उद्घाटन किया गया है। आपके सामने चार ऑप्शन दे रखा है। पहला है गुजरात, दूसरा है मध्य प्रदेश, तीसरा है राजस्थान और चौथा है महाराष्ट्र। तो जो यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए गुजरात। ठीक है, गुजरात की बात की जाए तो आपको पता है मूंगफली और कॉटन के उत्पादन में गुजरात का स्थान नंबर वन पर आता है। ठीक है, महाराष्ट्र जो है काजू के उत्पादन में नंबर वन पर है। ठीक है, और मध्य प्रदेश को भारत का सेंट्रल स्टेट यानी कि भारत का दिल कहा जाता है। तो यहाँ से आपको सारे फैक्ट याद कर लेने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, अरावली जैव विविधता पार्क को फरवरी 2022 में भारत का प्रथम ओ ई सी एम स्थल का दर्जा आई यू सी एन द्वारा प्रदान किया गया है। यह पार्क कहाँ पर अवस्थित है? ठीक है, तो जो यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए गुरुग्राम, जो कि कहाँ पर है, हरियाणा में है। ठीक है, option number one is the correct answer. ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट याद कर लीजिएगा क्योंकि भारत का पहला ओ ई सी एम स्थल का दर्जा दिया गया है आयु किसके द्वारा दिया गया, आई यू सी एन के द्वारा। ठीक है, आपको पता है आई यू सी एन एक बुक, एक बुक, एक लिस्ट जारी करती है जिसको हम लोग रेड डेटा बुक लिस्ट कहते हैं। इसमें इंडेंजर्ड स्पीसीज के की लिस्ट दी हुई होती है। ठीक है, red data book. Question important है। क्वेश्चन है, युद्धाभ्यास वज्र प्रहार के संबंध में निम्न कथनों में विचार करें और बताएं कि इनमें से कौन से कथन सत्य हैं। ठीक है, ध्यान से देखिएगा, वज्र प्रहार हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। तो क्या है ये? पहला दे रखा है कि इसका आयोजन भारत और अमेरिका के मध्य किया गया, ठीक है, वज्र प्रहार की बात हो रही है। दूसरा है, यह युद्धाभ्यास बकलोह जो कि हिमाचल प्रदेश में है, यहाँ पे संपन्न हुआ है। तो देखिए जो दोनों कथन दे रखे हैं ये दोनों ही सत्य हैं, ठीक है। तो युद्धाभ्यास वज्र प्रहार इंडिया और अमेरिका से रिलेटेड है और ये कहाँ पर हुआ है इस बार? हिमाचल प्रदेश में। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर। वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर भी कर सकते हैं आप। नेक्स्ट है तीन दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय साहित्यिक उत्सव, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय है याद रखिएगा। उत्सव का नाम क्या है? उन्मेष का आयोजन हाल ही में कहाँ पर किया गया? आपके सामने यहाँ पे चार ऑप्शन दे रखा है, शिमला जो कि हिमाचल प्रदेश में है, मुंबई जो कि महाराष्ट्र में है, पुणे महाराष्ट्र, देहरादून उत्तराखंड। तो जो तीन दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय साहित्यिक उत्सव उन्मेष है उसका आयोजन शिमला हिमाचल प्रदेश में किया गया है। तो जो सही आंसर है वो है option number A is the correct answer. Next है, इसके बाद हम लोग पॉलिटी और हिस्ट्री के भी क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। अभी करंट अफेयर के क्वेश्चन स्टार्ट है। नेक्स्ट है, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा भारत के निम्नलिखित में से किस एक शहर में अटल अटल ब्रिज का उद्घाटन किया गया? चार ऑप्शन आपके सामने रखा है, अहमदाबाद, वाराणसी, गांधीनगर या शिमला। तो जो किया गया है ये हो जाएगा हमारा सही आंसर अहमदाबाद में, ठीक है, Ahmedabad is the correct answer, ठीक है। किस किस शहर में अटल ब्रिज का उद्घाटन किया गया? अहमदाबाद। नेक्स्ट है आपके सामने, शरणार्थियों की समस्याओं की दिशा में कार्य करने हेतु निम्नलिखित में से किस एक को हाल ही में यूनेस्को शांति पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया? There is four option given. पहला दे रखा है आपका Denis Mukwege, Angela Merkel, Farida Ahmad या जूलियन लुसाम्ब, ठीक है। तो जो सही आंसर है ये है एंजेला मर्केल, ठीक है। Option number B is the correct answer. ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, आने के चांसेस के पूरे पूरे हैं। क्वेश्चन है आपके सामने, हाल ही में जारी हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2022 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। पहला दे रखा है कि इस इंडेक्स में जापान शीर्ष स्थान पर है। देखिए हमेशा जापान ही रहता है नंबर वन पे, तो ये बिल्कुल सही दे रखा है, ठीक है। दूसरा दे रखा है कि इस इंडेक्स में अंतिम स्थान पर यमन है, ठीक है। और तीसरा दे रखा है कि भारत मॉरिटानिया एवं तजाकिस्तान के साथ संयुक्त रूप से 87 स्थान पर है। तो देखिए जो तीनों ही स्टेटमेंट है तीनों ही सही है, आपको याद कर लेना है। ये एग्जाम में अलग अलग स्टेटमेंट के रूप में पूछा जा सकता है और एक साथ भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के अंतर्गत आया जा आ सकता है। तो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2022 में जापान नंबर वन पर है, इंडिया की रैंक 87 है, इसके साथ साथ मॉरिटानिया और तजाकिस्तान की भी रैंक 87 है। लास्ट में कौन है? इसमें है यमन, ठीक है। तो जो डी है यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शंघाई सहयोग संगठन, ठीक है, एससीओ द्वारा हाल ही में निम्नलिखित में से किस एक भारतीय शहर को वर्ष 2022-23 के लिए अपनी प्रथम सांस्कृतिक एवं पर्यटन राजधानी के रूप में घोषित किया? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बहुत ही ज़्यादा। ये है Varanasi. Option number A is the correct answer, ठीक है।
अगला क्वेश्चन आपके सामने कि राज्य विधान परिषद के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? ठीक है, बताना है कि कौन सा कथन सत्य नहीं है। देखिए, राज्यसभा के बारे में बताया गया है, जा रहा है यहाँ पे। देखिए, संसद जिसके बारे में आर्टिकल 89 में बताया गया है, इसमें दो सदन होते हैं, एक होता है राज्यसभा, एक होता है राज्य लोकसभा, और और इसमें जो है प्रेसिडेंट भी हिस्सा होते हैं। तो संसद के तीन पार्ट होते हैं, राज्यसभा, लोकसभा और प्रेसिडेंट। और संसद के बारे में आर्टिकल 89 में दे रखा है। और फिलहाल जो क्वेश्चन पूछा है वो राज्यसभा से संबंधित है, राज्य विधान परिषद, सॉरी, राज्य विधान परिषद से संबंधित है। तो आपको बताना है कि इसमें से कौन सा कथन एक सत्य नहीं है। तो पहला दे रखा है कि यह एक स्थायी सदन है, बिल्कुल सही, स्थायी सदन है। नेक्स्ट दे रखा है इसके दो बटा तीन सदस्य प्रत्येक दूसरे वर्ष की समाप्ति पर अवकाश ग्रहण करते हैं। तो देखिए यही गलत दे रखा है, टू बाई थर्ड नहीं होता, वन बाई थर्ड होता है, ठीक है। तो फिलहाल आंसर तुम्हारा ऑप्शन बी हो गया है। साथ ही साथ आपको ये भी देख लेना है कि इनके सदस्यों का कार्यकाल छः वर्ष तक का होता है, ठीक है, सही दे रखा है। और विधानसभा द्वारा संकल्प पारित करने के पश्चात संसद द्वारा इसे समाप्त किया जा सकता है, तो जो ये भी सही दे रखा है। तो जो ऑप्शन नंबर बी है ये इनकरेक्ट है और यही हमारा आंसर भी है, ठीक है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित समितियों में से किस एक ने पंचायती राज हेतु द्विस्तरीय प्रतिमान की संस्तुति की थी, ठीक है। तीन स्तरीय किसने की थी? ये की थी आपके जो है बलवंत राय मेहता ने, बट द्विस्तरीय पूछा है तो द्विस्तरीय अशोक मेहता ने किया था, ठीक है। तो option number C is the correct answer. Next है आपका भारतीय संविधान के अनुच्छेद 17 और 18 द्वारा निम्नलिखित में से किस प्रकार की समानता प्राप्त करने का प्रयास किया गया है? पहला है धार्मिक समानता, दूसरा राजनैतिक समानता, तीसरा सामाजिक या चौथा है आर्थिक। क्वेश्चन फिर से पढ़िए। क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 17 और 18 द्वारा किस प्रकार की इक्वालिटी प्राप्त करने का प्रयास किया गया है? तो ये किया गया सामाजिक समानता, ठीक है, सोशल इक्वालिटी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक कार्य भारत के सर्वोच्च न्यायालय द्वारा नहीं किया जा सकता या नहीं किया जाता है? क्वेश्चन फिर से पढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक कार्य भारत के सुप्रीम कोर्ट, जिसके बारे में आर्टिकल 124 में बताया गया है, के द्वारा नहीं किया जाता है? पहला दे रखा है आपका यहाँ पे कि नागरिकों के मौलिक अधिकारियों की रक्षा ये की जाती है, ठीक है। न्यायिक पुनरावलोकन ये भी किया जाता है, ठीक है, जुडिशियल रिव्यू की बात हो रही है, पुनरावलोकन। और तीसरा है कि दंडित कैदियों को क्षमादान करना। और चौथा दे रखा है राज्यों एवं केंद्र के मध्य उत्पन्न विवादों का निर्णय करना। तो जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। पहला किया जाता है कि मौलिक अधिकारियों की रक्षा करता है सुप्रीम कोर्ट, ठीक है, जुडिशियल रिव्यू भी करता है सुप्रीम कोर्ट, दंडित कैदियों को क्षमादान नहीं करता है, ठीक है, और राज्य और केंद्रों के मध्य जो उत्पन्न विवाद होते हैं उनका निर्णय भी करते हैं। तो C is the correct answer, याद कर लीजिएगा, सुप्रीम कोर्ट के बारे में आर्टिकल 124 में बताया गया है। नेक्स्ट है कि प्रो टेम स्पीकर के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन से सत्य हैं? पहला दे रखा है नवनिर्वाचित लोकसभा के वरिष्ठतम सदस्यों में से एक को समानता प्रोटेम स्पीकर नियुक्त किया जाता है, बिल्कुल सही है। दूसरा है प्रोटेम स्पीकर नवनिर्वाचित सदस्यों को शपथ दिलवाता है, बिल्कुल सही है। तो C is the correct answer, दोनों ही सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किन अनुच्छेद के अंतर्गत यह विशेष उपबंध किया गया है कि गोवा राज्य की विधानसभा में कम से कम तीस सदस्य होंगे? तो ये है तीन सौ इकहत्तर आई, ठीक है, याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, D is the correct answer. अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोकसभा में अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण का प्रावधान है? तो यह जो है आर्टिकल 330, तो option number A is the correct answer, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक कार्य भारत के सर्वोच्च न्यायालय द्वारा नहीं किया जाता? अभी शायद मैंने इसको डिस्कस किया था, तो दंडित कैदियों को क्षमादान नहीं करते, तो C is the correct answer. अगला क्वेश्चन आपके सामने, वर्ष 1902 में थॉमस रैले की अध्यक्षता में एक विश्वविद्यालय आयोग गठित किया गया था, जिसमें भारतीय सदस्य के रूप में निम्नलिखित में से कौन सम्मिलित थे? ठीक है, यहाँ पे आपके सामने चार ऑप्शन दे रखा है, सैयद हुसैन बिलग्रामी, दूसरा है जस्टिस गुरुदास बनर्जी, तीसरा है दोनों, या चौथा इनमें से कोई नहीं। तो जो इसका सही आंसर होगा, पहले तो क्वेश्चन को फिर से पढ़िए। वर्ष 1902 में थॉमस रैली की अध्यक्षता में एक विश्वविद्यालय आयोग गठित किया गया था, जिसमें भारतीय कौन थे? सैयद हुसैन बिलग्रामी भी थे, जस्टिस गुरुदास बनर्जी भी थे, तो C is the correct answer. Next है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा सात वर्ष से कम उम्र के बच्चों के कारखाने में काम करने पर प्रतिबंध आरोपित किया गया है? 1881 कारखाना अधिनियम, 91 कारखाना अधिनियम, 11 कारखाना अधिनियम या 1922 का कारखाना अधिनियम। तो किस अधिनियम द्वारा सात वर्ष से कम उम्र के बच्चों को कारखाने में काम करने पर प्रतिबंध है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, 1881 का कारखाना अधिनियम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, संसद के दो सत्रों के बीच छः माह से अधिक का अंतराल नहीं हो सकता है, ठीक है, यह भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद से संबंधित है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये आर्टिकल 85, ठीक है, और संसद के बारे में आर्टिकल 89। तीन घटक होते हैं, Rajya Sabha, Lok Sabha and president. Next, Rajya Sabha अनुच्छेद 312 के अंतर्गत अखिल भारतीय सेवा का सृजन कर सकती है, तो जो सही आंसर दो तिहाई बहुमत के द्वारा, ठीक है, तो C is the correct answer. अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस एक अनुच्छेद के अंतर्गत केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण के निर्णयों को भारत के सर्वोच्च न्यायालय में चुनौती दी जा सकती है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ध्यान दीजिएगा। तो जो यहाँ पे हमारा सही आंसर है, क्वेश्चन है कि किस अनुच्छेद के अंतर्गत केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण के निर्णयों को भारत के सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी जा सकती है? तो ये हो जाएगा अनुच्छेद 323 का के अंतर्गत, ठीक है। तो option number A is the correct answer. और जो यहाँ पे दे रखा है तीन सौ, दो सौ तिरालीस गा है, इसमें क्या है कि इसमें पंचायतों की संरचना से संबंधित प्रावधान दिए गए हैं, ठीक है। और थ्री फोर्टी थ्री आपको पता है कि इस बारे में राजभाषा से संबंधित है, संघ की राजभाषा से संबंधित प्रावधान है। ये सभी आपको अच्छे से याद कर लेना है, ठीक है।
ये अभी मैंने डिस्कस किया, ये हो जाएगा, रिपीट हो गया क्वेश्चन, ठीक है। सात वर्ष से कम कारखाने में बच्चे काम नहीं करेंगे, अठारह सौ इक्यासी का कारखाना अधिनियम। नेक्स्ट है आपको मैच दी कॉलम है, ठीक है। मैच दी कॉलम आपको बताना है। पहले तो दे रखा है यहाँ पे संगठन, दूसरा दे रखा है संस्थापक कौन है। तो पहले आपको दे रखा है कि इंडिया होम रूल सोसाइटी के संस्थापक कौन थे, पेरिस इंडियन सोसाइटी के कौन थे, यूनाइटेड इंडिया हाउस के कौन थे, हिंद एसोसिएशन ऑफ अमेरिका के कौन थे। तो इंडियन होम रूल सोसाइटी के संस्थापक थे Shyam ji Krishna Varma, Paris Indian society के थे madam Cama, United India House के थे Taraknath Das, Hind association of America के थे सोहन सिंह भागमती, ऑलरेडी मैच्ड है, ठीक है। तो यहाँ पे ए हो जाएगा हमारा सही आंसर। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है, उदासी संप्रदाय की स्थापना निम्न में से किस संत ने की थी? श्रीचंद, निरंजन, चंडीदास या जयनाथ? तो उदासी संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? तो ये की थी किसके द्वारा की गई थी? की गई थी श्रीचंद जी के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा सही आंसर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस संस्था का पूर्व नाम अखिल भारतीय अस्पृश्यता विरोधी लीग था? ठीक है, क्वेश्चन फिर से पढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस संस्था का पूर्व नाम अखिल भारतीय अस्पृश्यता विरोधी लीग था? सबसे पहले आपको जानना चाहिए कि अस्पृश्यता यानी कि अनटचेबिलिटी का आर्टिकल सेवनटीन में बताया गया है, ठीक है। और जो क्वेश्चन है हमारा वो हो जाएगा हमारा हरिजन सेवक संघ, ठीक है। तो C is the correct answer. Next निम्न क्रम तो विचार करिए आप, ठीक है। अभी बताइए कौन सा किससे संबंधित है ये कथन, क्या क्या दे रखा है? कथन दे रखा है कि ये तुर्की भाषा में प्रवीण था, इसे जहांगीर ने चार सौ मनसब प्रदान किया था, इसे इंग्लिश खां अथवा फिरंगी खां की उपाधि प्राप्त हुई। ये कौन है? फिंच हैं, हॉकिंस हैं, मिल्डहन हॉल हैं या सर टॉमस रो हैं? तुर्की भाषा में कौन निपुण था? चार सौ मनसब दिए थे जहांगीर ने, इंग्लिश खां कहते थे, फिरंगी खां कहते थे। ये हैं Thomas, sir Thomas Roe is the correct answer, D is the correct answer. Next, Rajya Sabha अनुच्छेद 312 के अंतर्गत अखिल भारतीय सेवा का सृजन कर सकती है। कौन कर सकती है? चार ऑप्शन आपके सामने दे रखा है। एक तिहाई बहुमत, साधारण बहुमत, दो तिहाई बहुमत, आधे सदस्यों के बहुमत द्वारा। ये क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट सेक्शन में दीजिए, ठीक है। इस क्वेश्चन को आपको कमेंट सेक्शन में बताना है, आसान है। नेक्स्ट है, दिसंबर 2021 में निम्नलिखित में से किस देश ने न्यू डेवलपमेंट बैंक के चौसठ सदस्य के रूप में सदस्यता ग्रहण की? मिस्र, Paraguay, Saudi Arab, Argentina. Most important question है। अर्जेंटीना ने देखिए वर्ल्ड कप जीता है, फीफा वर्ल्ड कप जो कि कतर में हुआ था। जो क्वेश्चन है, दिसंबर 2021 में निम्नलिखित में से किस देश ने न्यू डेवलपमेंट बैंक के चौथे सदस्य के रूप में सदस्यता ली है? तो यह है मिस्र, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज कि संगम साहित्य में कावेरी पत्तनम का संबंध किससे है? पांड्य से, चेरों से, राष्ट्रकूट, चोलों से। क्वेश्चन इज अगेन, संगम साहित्य में कावेरी पत्तनम का संबंध किससे है? तो उनका संबंध है किससे? चोलों से। C is the correct answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुप्रसिद्ध भक्ति कवि गोस्वामी तुलसीदास निम्न में से किस शासक के समकालीन नहीं थे? अकबर, बाबर, जहांगीर या उपयुक्त में से कोई नहीं। ठीक है, तो जो सही आंसर होगा हो जाएगा यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी बाबर। ठीक है, मुगल साम्राज्य के संस्थापक कौन था? बाबर ही था। और सुप्रसिद्ध भक्त कवि गोस्वामी तुलसीदास निम्न में से किस शासक के समकालीन नहीं थे? Babur. B is the correct answer. अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक देश गेहूं की उच्चतम उत्पादकता में प्रथम स्थान रखता है? तो ये है चीन, China. Option number is the correct answer. और चाइना की राजधानी क्या है? चाइना की राजधानी है बीजिंग। ठीक है, तो यहाँ पे ए हो जाएगा हमारा सही आंसर। गेहूं की उच्चतम उत्पादकता चीन ही रखता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित सम सल्तनत कालीन शासकों में से किस एक के राज्यारोहण के साथ ही सल्तनत काल के साम्राज्यवादी युग का आरंभ माना जाता है? अलाउद्दीन खिलजी, बलबन, नसरुद्दीन महमूद, मोहम्मद बिन तुगलक। क्वेश्चन फिर से पढ़ते हैं। निम्नलिखित सल्तनत कालीन शासकों में से किस एक के राज्यारोहण के साथ ही सल्तनत काल के साम्राज्यवादी युग का आरंभ माना जाता है? अलाउद्दीन खिलजी। ठीक ठीक है, A is the correct answer. ये अभी हम लोगों ने डिस्कस किया था। ठीक है, सारे क्वेश्चन रिपीट हो गए हैं। संघाई सहयोग संगठन द्वारा हाल ही में निम्नलिखित में से किस एक भारतीय शहर को 2022-23 के लिए अपनी प्रथम सांस्कृतिक एवं पर्यटन राजधानी के रूप में वाराणसी। ठीक है, तो यहाँ पे हमने 25 से 30 क्वेश्चन को डिस्कस किया है। जो क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा है उसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। Thank you.